जी हाँ, आज उत्पाद विभाग के हाथ लग ही गया इरफान। ठीक सुना आपने, इरफान। ये वही इरफान है जो Bokaro के शहरवासियों को नकली शराब पिला रहा है। इसके चेहरे पे ना जाए, इसके सफेद गाड़ी पे ना जाए। Bokaro स्टील सिटी में इस तरह की गाड़ियों पे घूमने वाला हर इंसान शरीफ नहीं हो सकता। तो देखा आपने, कई पुलिस वालों के बीच में काले रंग का शर्ट पहने हुए गोरा चिट्टा इंसान, यही है इरफान जो Bokaro स्टील सिटी को नकली शराब पिला रहा है। आज पुलिस के हत्थे चढ़ गया है। हमारे साथ बात करने के लिए राम नारायण शर्मा है। शर्मा जी, उत्पाद विभाग के लिए आज बड़ी खुशखबरी का दिन है।
जी जी। उत्पाद विभाग के लिए बड़ा तोहफा भी है हिमांशु जी की। आज सुबह से ही उत्पाद विभाग रेस में थी। सबसे पहले इन्होंने चास के महावीर चौक में रेड किया, वहाँ एक व्यक्ति को इन्होंने पकड़ा। उसके बाद चास के ही तेलीडी मोड़ में रेड किया, वहाँ एक व्यक्ति को पकड़ते हैं। और इन दोनों व्यक्ति को पकड़ने के बाद उत्पाद विभाग शांत नहीं बैठती है, उन लोगों से लगातार पूछताछ करती है और उनकी निशानदेही पर जाल बिछाया जाता है Bokaro के सेक्टर नाइन पचोड़ा पुल के सामने। और उसी जाल में आपके ये जो इस इरफान की बात कर रहे हैं, उस जाल में आकर फंसता है। और ये देखिए कितना मासूम सा चेहरा ये दिख रहा है, लेकिन इसके अंदर की जो खुराफाती है उसको आप देखते हुए, क्योंकि इसकी गाड़ी से 21 पेटी जो है देसी जो नकली शराब की चीज़ें हैं, बोतलें हैं, वो बरामद हुई है। और इससे बड़ी सफलता मान रही है Bokaro के उत्पाद विभाग। सुबह से ही जिस कांड को अंजाम देने में जुटी हुई थी, अंत में सफलता मिली गई और बड़ी सफलता मिली हिमांशु जी।
मतलब ये ट्रेंड बदल गया। अब पहले पिकअप वैन से जाया करता था, अब जो अपराधी है वो महंगी महंगी गाड़ियों से शराब ढो रहे हैं Bokaro स्टील सिटी में। ये नया ट्रेंड देखने को मिला।
बिल्कुल, और गाड़ी इतनी महंगी है कि आप गाड़ी देखकर हमको लगता है कि बहुत सारे जो पुलिस वाले हैं जो रोड में चेकिंग करते हैं वो हाथ भी नहीं देते होंगे कि इतनी महंगी गाड़ी को हाथ मत दो, कोई वीआईपी या कोई बहुत अच्छा व्यक्ति जा रहा है। और आपको जानकर हैरत होगी कि इस गाड़ी के पीछे जो होता है क्रॉस का चिन्ह लगा हुआ है, जोड़ का जिसको कहा जाता है कि डॉक्टर का चिन्ह होता है, ये भी एक बहुत बड़ी सच्चाई है इस गाड़ी में, जिसको देखकर भी पुलिस हाथ नहीं दे सकती है। लेकिन उत्पाद विभाग इतनी चौकन्ना थी आज कि सारी गाड़ियों को चेकिंग करते करते अंत में जिस मछली को पकड़ने के लिए उन्होंने जाल बिछाया था वो फंस ही गया पचोड़ा पुल के पास। हिमांशु जी।
अच्छा, लेकिन एक तस्वीर जब हम लोग देख रहे थे तो देखा कि उस लड़के के चेहरे पे कोई सिकन नहीं था, कोई अफसोस नहीं था।
बिल्कुल नहीं, वो तो बिल्कुल एकदम ऐसे मतलब फोटो खिंचवा रहा था, पत्रकारों के बीच लग रहा था जैसे फोटो सेशन करने आए हो, हाथ में हथकड़ी भी थी लेकिन उन्हें कोई गम नहीं था।
बड़ा काम कर दिया।
हाँ, ऐसा उस लग रहा था और एहसास भी वो करा रहा था कि मैंने कोई गलती नहीं की है। गाड़ी का ड्राइवर, इस गाड़ी को वो ड्राइवर कह रहा है कि ड्राइवर हूँ मैं और मैंने कोई गलती नहीं की है, इससे क्या होगा, मतलब ये एहसास करा रहा था। सोच लीजिए आज के युवाओं को जहाँ शर्मिंदगी महसूस होनी चाहिए, शर्म से सिर झुकना चाहिए, वो एकदम शालीन और बड़े ताव के साथ खड़ा रहता है पुलिस वालों के बीच।
तो सुना आपने, बड़े ताव से इरफान पुलिस वालों के बीच खड़ा है। लेकिन मैं बता दूं कि अब ऐसे अपराधियों की खैर नहीं है। उत्पाद विभाग चेत चुका है और चारों तरफ छापेमारी चल रही है। बहुत जल्द और ऐसे अपराधी हिरासत में होंगे जो इस तरह के काम कर रहे होंगे। कैमरामैन कुंदन के साथ स्टूडियो।